नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के महिलाओं के लिए बहन बेटी स्वावलंबन योजना के तहत मिलेंगे एक हजार प्रति माह पेंशन। झारखंड सरकार जल्द ही पश्चिम बंगाल की लक्ष्मी भंडार व अन्य राज्यों की कुछ ऐसे ही योजनाओं की तर्ज पर महिलाओं के लिए नगद हस्तांतरण योजना शुरू करेगी। एक आधिकारिक बयान के अनुसार इस योजना का नाम मुख्यमंत्री बहन बेटी स्वावलंबन योजना रखा गया है। बता दें, मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने गुरुवार को महिला बाल विकास और सामाजिक सुरक्षा विभाग की समीक्षा बैठक के दौरान कहा है कि इस नई योजना के तहत 25 वर्ष से लेकर 50 वर्ष की आयु वर्ग वाली सभी श्रेणी की गरीब और जरूरतमंद महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि सैद्धांतिक रूप से यह निर्णय लिया गया है कि इस योजना के तहत एक हजार रुपये प्रति माह की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी, लेकिन इसके लिए वित्त विभाग और कैबिनेट से मंजूरी की आवश्यकता है। cm champai Soren ने कहा, हमारी सरकार महिलाओं को बेहतर शिक्षा, उनके स्वास्थ्य और पोषण स्तर में निरंतर सुधार, महिला सशक्तिकरण और परिवार में महिलाओं की निर्णायक भूमिका सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। विज्ञप्ति में कहा गया है कि उन्होंने अधिकारियों को युद्ध स्तर पर सभी तैयारी करने का निर्देश दिया ताकि योजना का लाभ निर्धारित समय सीमा के भीतर पात्र महिलाओं तक पहुंच सके। जे टेट का रास्ता साफ, आयु सीमा में मिल सकती है सात वर्ष की छूट। झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा जे टेट का रास्ता साफ हो गया है। शिक्षा विभाग ने झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए संशोधित नियमावली की अधिसूचना जारी कर दी है। जे टेट के लिए प्रश्नों की संख्या और समय घटाया गया है। अब पहली से पांचवी और छठी से आठवीं दोनों में ढाई घंटे में छात्र छात्राओं को 150 प्रश्न हल करने होंगे। वहीं पूर्व में पहली से पांचवी के लिए 200 प्रश्न ढाई घंटे में और छठी से आठवीं के लिए 250 प्रश्न तीन घंटे में हल किए जाने थे। इसमें संशोधन किया गया है। वहीं जे टेट के आयोजन होने पर सात साल की छूट भी मिलेगी। इसका फॉर्मूला तय किया गया है। अंतिम बार जब जे टेट का आयोजन हुआ था तो उससे एक साल कम तक की छूट दी गई थी। झारखंड में 2016 में आखिरी बार जे टेट हुई थी। ऐसे में आठ साल से परीक्षा नहीं हुई है। रांची में आधे घंटे की बारिश के बाद नाली का गंदा पानी सड़क पर। राजधानी रांची में गुरुवार की शाम को आधे घंटे तक झमाझम बारिश हुई। इस आधे घंटे की बारिश से एक ओर जहां लोगों को गर्मी से राहत मिली है, वहीं दूसरी ओर इस बारिश ने शहर में पिछले दो माह से चल रहे सफाई अभियान की पोल खोल दी है। बता दें, नालियां जाम होने के कारण ज़्यादातर सड़कों पर गंदा पानी के साथ कचरा बहने लगा है। इससे वाहन चालकों व राहगीरों को काफ़ी परेशानी हुई है। कई सड़कों पर घुटने भर पानी जमा हो गया है। इधर इस प्री मानसून की बारिश ने यह बता दिया है कि शहर के नाले व नालियों की सफाई के नाम पर नगर निगम ने सिर्फ खानापूर्ति की है। ऐसे में मानसून की बारिश में शहर का और बुरा हाल होने वाला है। बारिश से कचहरी रोड स्थित हलधर प्रेस गली की स्थिति नारकीय हो गई है।
तेईस सौ सहायक पुलिसकर्मियों की मांग सात दिनों में पूरी नहीं हुई तो होगा आंदोलन। तेईस सौ सहायक पुलिसकर्मी पिछले सात साल से मात्र दस हजार रुपये के मानदेय पर सरकार की नौकरी कर रहे हैं। इनमें से कई सहायक पुलिसकर्मियों की दूसरी जगह पर नौकरी करने की उम्र भी समाप्त हो गई है। बता दें, सहायक पुलिसकर्मियों ने मानदेय बढ़ाने के लिए वर्ष 2020 व 2021 में आंदोलन किया। उनकी मांगों को पूरा करने का आश्वासन भी दिया गया, लेकिन चार साल बीतने के बाद भी उनकी मांग पूरी नहीं हुई है। इससे सहायक पुलिसकर्मियों में आक्रोश है। सहायक पुलिसकर्मियों ने सरकार को सात दिनों का अल्टीमेटम दिया है। सात दिनों में उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो वे लोग चरणबद्ध आंदोलन करेंगे। यह जानकारी Jharkhand सहायक पुलिस प्रदेश एसोसिएशन के अध्यक्ष अविनाश द्विवेदी तथा सचिव विवेकानंद गुप्ता ने मोराबादी में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में दी है। ग्यारहवीं जेपीएससी मुख्य परीक्षा का रास्ता साफ। Jharkhand हाईकोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत ने ग्यारहवीं, बारहवीं और तेरहवीं जेपीएससी संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के मॉडल आंसर को चुनौती देने वाली विभिन्न याचिकाओं पर सुनवाई की है। सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने प्रार्थियों को राहत देने से इनकार कर दिया है। साथ ही Jharkhand लोक सेवा आयोग की दलील को स्वीकार करते हुए याचिकाओं को खारिज कर दिया। याचिकाओं के खारिज होने के बाद अब 22 जून से शुरू होने वाली मुख्य परीक्षा के आयोजन का रास्ता साफ हो गया है। इससे पूर्व जेपीएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पीपरवाला ने अदालत को बताया कि पीटी के बाद आयोग ने परीक्षा का मॉडल आंसर की जारी किया था। इस पर अभ्यर्थियों से आपत्ति मांगी गई थी। प्राप्त आपत्तियों पर विचार के बाद जेपीएससी द्वारा सुधार कर संशोधित मॉडल आंसर कुंजी जारी किया गया है। बिजली समस्या को लेकर झरिया में सड़क जाम कर किया प्रदर्शन। धनबाद के झरिया में बिजली की लचर व्यवस्था को लेकर लोगों ने धनबाद सिंदरी मुख्य मार्ग को जाम कर दिया है। आक्रोशित लोगों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया है। झरिया में लोगों ने बिजली समस्या को लेकर सड़क जाम कर दिया है। बता दें, लोगों ने बिजली विभाग के अधिकारियों, धनबाद सांसद एवं झरिया विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। लोगों ने बिजली विभाग के जेई राकेश कुमार के इस्तीफे की भी मांग की है। सरकार के पास पैसों की कमी सिर्फ गरीब, युवा, किसान और महिलाओं के लिए, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने गुरुवार को राज्य सरकार पर बड़ा निशाना साधा है। मरांडी ने कहा है कि राज्य सरकार युवाओं, महिलाओं, किसानों और गरीबों की योजनाएँ चलाने के लिए पैसे का रोना रोती है। उन्होंने कहा है कि जहाँ गठबंधन सरकार के पास महिलाओं को चूल्हा खर्च देने के नाम पर दो हज़ार रुपये तक नहीं है, जहाँ बेरोजगारी भत्ता देने में सरकार की रूह कांप उठती है, जहाँ किसानों की दो लाख तक कर्ज माफी करने में सरकार के पास पैसे नहीं बचते हैं, जहाँ गरीबों की थाली में दो वक्त की रोटी मुहैया कराने में पैसे की कमी हो जाती है, उसी गठबंधन सरकार के लिए खुद के लिए पैसे की कोई कमी नहीं है। उन्होंने कहा है कि जहाँ मुख्यमंत्री को महीने के अस्सी हज़ार रुपये और मंत्री राज्य मंत्री को पैंसठ हज़ार रुपये तथा विधायकों को चालीस हज़ार रुपये कम पड़ जाते हो, वहीं Jharkhand की आम जनता के भविष्य और जीवन यापन के लिए सरकार के पास दो आना भी नहीं है।
मुख्यमंत्री से मिले राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन से गुरुवार Jharkhand मंत्रालय में राज्य के दर्जा प्राप्त मंत्री सह राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष योगेंद्र प्रसाद महतो एवं विधायक प्रदीप यादव ने मुलाकात की है। इस अवसर पर संयुक्त रूप से उन्होंने Jharkhand सरकार द्वारा 19 जून 2024 को आयोजित मंत्री परिषद की बैठक में राज्य के भीतर जाति आधारित जनगणना कराए जाने के प्रस्ताव पर स्वीकृति दिए जाने के निर्णय को लेकर मुख्यमंत्री को बधाई दी तथा उनके प्रति आभार व्यक्त किया है। Jharkhand विधानसभा चुनाव में बीजेपी को आदिवासी मतों पर भरोसा। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा आदिवासी मतों को साथ लाने के प्रयास में एक बार फिर से लगी है। तीन दिन पहले दिल्ली में आयोजित बैठक में गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने लोकसभा चुनाव में आदिवासी सीटों पर हार के बाद भी इन सीटों पर मिले मत को संतोषजनक बताया है। खासकर संताल परगना के दुमका, राजमहल और गोड्डा क्षेत्र में आदिवासी बहुल गाँवों में भाजपा को वोट मिले हैं। संताल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठी से बिगड़ते सांस्कृतिक माहौल पर लगातार भाजपा मुखर रही है। वहीं पार्टी का मानना है कि उसके उठाए मुद्दों को अब संताल समाज ने समझना प्रारंभ कर दिया है। गुरुवार को इसी मुद्दे पर नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने पाकुड़ पहुंचकर प्रतिबंधित मांस के मामले में कार्रवाई नहीं होने की शिकायत की है। वहीं भाजपा विधानसभा चुनाव से पहले आदिवासी के धार्मिक उत्पीड़न का मामला तेजी से उठाने की योजना बना रही है। जेएसएससी ने आरक्षी नियुक्ति परीक्षा के एक लाख चौवालीस हजार तीन सौ आठ आवेदन रद्द किया। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand आरक्षी नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 2023 नियमित एवं बैकलॉग के तहत हुए ऑनलाइन आवेदन में से एक लाख चौवालीस हजार तीन सौ आठ आवेदन को रद्द कर दिया है। इन सभी आवेदनों को तकनीकी त्रुटियों के कारण रद्द किया गया। कर्मचारी चयन आयोग के अनुसार कुल अंठावन हजार तीन सौ छियासठ अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन के क्रम में जिलों का विकल्प ही नहीं दिया है, इस कारण उनके आवेदन रद्द किए गए। इसी तरह सतहत्तर हजार नौ सौ पचास अभ्यर्थियों ने परीक्षा शुल्क का भुगतान भी नहीं किया है। वहीं सात हजार नौ सौ दो अभ्यर्थियों ने परीक्षा शुल्क का भुगतान तो किया, लेकिन फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया है। दूसरी तरफ नब्बे अभ्यर्थियों द्वारा एक से अधिक आवेदन करने के कारण इनके आवेदन रद्द किए गए हैं। Jharkhand विधानसभा नियुक्ति घोटाला मामले में सुनवाई पूरी। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में विधानसभा नियुक्ति घोटाला मामले में सुनवाई हुई। सभी पक्षों की बहस पूरी होने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अदालत ने सभी पक्षों को शनिवार तक अपना लिखित बहस अदालत में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। प्रार्थी शिव शंकर शर्मा ने इसको लेकर जनहित याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि विधानसभा नियुक्ति घोटाला मामले में सरकार ने जस्टिस विक्रमादित्य प्रसाद आयोग का गठन किया था। आयोग ने जांच कर रिपोर्ट राज्यपाल को सौंप दिया था। तत्कालीन राज्यपाल ने रिपोर्ट के तीस बिंदुओं पर कार्रवाई करने का निर्देश विधानसभा अध्यक्ष को दिया था, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है।
Jharkhand के किसानों की कर्ज माफी के लिए बैंकों से करेंगे बात, सीएम चंपाई। विधानसभा चुनाव से पहले Jharkhand सरकार ताबड़तोड़ मीटिंग कर रही है। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन लोकसभा चुनाव के बाद एक्शन मोड में आ गए हैं। इसी क्रम में मुख्यमंत्री ने गुरुवार को कृषि, पशुपालन और सहकारिता विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की है। बैठक में मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने किसानों के एनपीए माफ करने के लिए बैंकों से बात करने का निर्देश दिया है। Jharkhand कृषि ऋण माफी योजना के तहत दो लाख रुपए तक की ऋण माफ करने की योजना है। सीएम ने मृतक किसानों की पहचान कर उन तक ऋण माफी योजना का लाभ पहुंचाने का निर्देश दिया। सीएम ने किसानों को समय पर बीज, खाद और अन्य सामग्री उपलब्ध कराने का भी निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि किसानों के लिए टाइम फैक्टर अहम होता है। अगर किसानों के समय पर सामग्री नहीं मिलती है तो इससे उन्हें हानि पहुंचती है। रांची के नौ अंचल अधिकारियों से उपायुक्त ने मांगा स्पष्टीकरण। रांची के नौ अंचल अधिकारियों से उपायुक्त ने स्पष्टीकरण मांगा है। जिन अंचल अधिकारियों को नोटिस जारी किया गया है उनमें रातू, मांडर, नामकुम, कांके, हेहल, रांची शहर, बड़गाई, ओरमांझी और अरगोड़ा के सीओ शामिल हैं। बता दें, उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा के कार्यालय ने यह जानकारी दी है कि उपायुक्त कार्यालय ने कहा है कि इन सभी अधिकारियों को नोटिस जारी करते हुए दो दिन के अंदर स्पष्टीकरण देने को कहा गया है। दाखिल खारिज समेत कई कार्यों में हो रहे विलंब की वजह से इन अंचलों के अधिकारियों को उपायुक्त ने नोटिस जारी किया है। कहा गया है कि रांची जिले के इन अंचलों में राजस्व संबंधी मामलों जैसे दाखिल खारिज, उत्तराधिकारी दाखिल खारिज, भूमि का सीमांकन, विभिन्न प्रकार के प्रमाण पत्र, अधिग्रहित भूमि का दाखिल खारिज, परिशोधन पोर्टल एवं सीपी ग्राम पीजी पोर्टल के समीक्षा के दौरान देखा गया है कि बड़ी संख्या में मामले लंबित हैं। इनसे इसी संबंध में स्पष्टीकरण मांगा गया है। गिरिडीह में ग्रामीण डॉक्टर के बेटे के अपहरण मामले में छह गिरफ्तार। गिरिडीह जिले के देवरी थाना क्षेत्र के चतरो गांव निवासी ग्रामीण चिकित्सक डॉक्टर लक्ष्मण दास के पुत्र पवन दास के अपहरण कांड में शामिल छह अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरिडीह पुलिस ने जिन अपराधियों को गिरफ्तार किया है उनमें इस गिरोह का सरगना देवरी थाना क्षेत्र के कोसोगोदो दिघी गांव निवासी संजय पासवान भी शामिल है। अन्य पांच लोगों के नाम में संजय राम, जमुआ थाना क्षेत्र के चचघारा निवासी और महेश कुमार वर्मा शामिल हैं। लातेहार से पाँच हजार रिश्वत लेते पंचायत सेवक गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की पलामू प्रमंडलीय टीम ने लातेहार जिले के बालूमाथ प्रखंड के एक पंचायत सेवक को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। एसीबी की टीम ने अर्जुन राम को भुगतान कराने के एवज में पाँच हजार घूस लेते गिरफ्तार किया है। एसीबी की पलामू टीम ने यह जानकारी दी है। टीम की ओर से बताया गया है कि आवेदक ने पंचायत सेवक अर्जुन राम पर एक योजना के भुगतान के बदले में रिश्वत की मांग करने का आरोप लगाया है। धन्यवाद।